देली जिम जा रहे हो फिर भी बोड़ी नहीं बन रहे हैं उसके बहुत से रीजन है आज उनी में से कुछ पर बाट करते हैं कहां गलती कर रहे हो आप लोग कहां नहीं करना चाहिए और क्या करना चाहिए पहली बात तो किसी को भी अंदा फोलो मत करो क्योंकि जिसे आप देख रहे हो क्या आपको पता है क्योंसे कितना टाइम हो गया वर्काउट करते हुए उसका बोल क्या है जिसे आप फोलो कर रहे हो नहीं पता बस जैसा वो करेगा हम करेंगे उसने एक घंटा कार्डियो कर रह आप देखते हो टाइगर ने है सलमान कान ने इतने फिलो के लंबल उठाया इतनी देश कार्डियोगरी इतना वर्काउट कर आप अरे मैं सहले ब्रेटी है उन्हें छोड़ दो आप उन्हें बहुत टाइम हो चुका है वर्काउट करते हुए और अपनी बोड़ी को खुछ सम कर्म पॉंट रती है जिम में जब आप खुदखर सीं से में देख के वर्काउट कर रहे होते हुए नियुक्त शेयस ते डि और से व्रकाउट करते हो और बाकी दिन का एक सोड़ा से ब्रहु बन जाएगे य억ettsी नहीं बनेगी इसके लिए आपको हर दिल मेहनेद करनी तक क्योंकि उसे लगता है जितना वर्काउट करूंगा उतनी जल्दी बोडे बनेगी बट आपको पता है उसमें और आप में फर्क किस चीज का है दोनों सेम इंटेसिटी से वर्काउट कर रहे होते हो बट फिर भी बोडे में सब्सक्राइब नहीं दिखते हैं क्योंकि 70% डाइट से बोडी बनती है यह तो आपने सुना होगा बट मैं बोलता हूँ 30 यह 70 से नहीं आपकी बोडी 100% वर्काउट और 100% डाइट से बनेगी जितना ध्यान आप वर्काउट पे देते हो उतना डाइट पे देखे देखो फिर देखो आप रिजल्ट आपकी बोडी न क्योंकि जब आप सो रहे होते हो तो उसी टाइम आपकी बोडी आपके मसल को रिपेर कर रही होती है जिसे आप जिम में वर्काउट करते टाइम मसल टिस्यूज को ब्रेक करते हो और अगर आपकी बोडी को प्रोपर रेस्ट नहीं मिलेगा तो मसल रिपेर कब होगी मसल इतनी जल्दी बोडी रीकवर होगी आपकी उतनी फुल इंटेंसिटी के साथ रुटाउट कर सकते तो प्रस्ट कर सोो बे tämä बॉर्टम ही अगर प्रेश्ट नहीं करोगे तो फूल एनेरजी के साथ रुखाWART आपका धान भटक जाता है कभी आपका दोस्ता आजाता है जिम्में तो आप उससे बात ही कमे लगता हो कभी फाल्को का 80 मजाग सुरूज़ा हो जाता है स्ब्सक्राइब पसंदने जाते हैं अब जिम्में बोडी बनाने वाते हो ना कि गाने शुनने तो जिस काम के लिए जिम में आए हो पहले उस पे फोकस पर फिर दोस्ती, यारी, गाने, म्योजिक बाद में सब सुन देना मसल माइन के लिक्सान होना बहुत ज़रूरी है इससे आप इंजरी फ्री रहते हैं और बोडी में रिजर्ट भी बहुत अच्छे दिखते हैं और बहुत जल्दी दिखते हैं और अगर बोडी बनानी है तो ग्रूप में प्लीज वर्काउट करना छोड़ दो चार से पांच लोग एक साथ वर्काउट करते हो फिर एक सेट के बाद 10 मिनट का रेस्ट लेते हो क्योंकि आपका नमबर ही 10 मिनट बाद आता है जिससे आपकी बोडी बिल्कुल ठंडी पड़ जाती है इसके कोई फायदा नहीं होता और ग्रूप में वर्काउट करने से बस नुक्सान ही है कोई फायदा नहीं दिखता मुझे एक पार्टनर रखो बस अगर आपसे अकेले वर्काउट नहीं होती तो बट ग्रूप में वरकाउट मत करो इससे ना तो आपका मसल माइंड कलेक्शन बनेगा और नहीं आपकी बोडी अब बात करते हैं इगो लिट्टिंग की कभी भी इगो लिट्टिंग मत करो किसे दिखाना यार आप खुद के लिए बोडी बना रहे हो कोई नहीं देखता कि आप कितना वेट उठा रहे हों कितना वेट नहीं उठा रहे हों किसी को किसी चीज़ से फर्क नहीं पड़ता हाप उठा there और इसमें रिस्क कम चाहिए करो पर प्रोपर करो एक एक क्रैप आपको फील होना चाहिए जिस भी मसल्र की आप वरकाउट कर अगर आपको इन्जरी होगे तो सोचे क्या होगा जितनी मसल बनाईए आपने, जितना की टाइम दिया है आपने जिम में, वो बोडी भी नहीं बचेंगे आपको आप और आपकी फैमिली दोनों जो परिसान होगी वो अलग, खुद को कोसोगो कि नहीं करना चाहिए था बट उसके बाद तो कोई फाइदा नहीं है ना करिंजरी हो गई तो, और फिर इगो लिफ्टिंग तो छोड़ो, नॉर्मल वेट लिफ्टिंग भी नहीं कर पाऊगे सो, हार्ट वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क करो, बोडी अपने आप बनाईगी, आप बात करते हैं वर्काउट के फॉम की, जितनी अच्छी आपकी फॉम होगी, उतनी अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा, उतनी जब भी मसल ग्रो करेगी, क्योंकि जब आपकी फॉम इजी हो आपके लिए बहुत डिफिकल्ट हो इसलिए quantity नहीं quality matter करती है तो आप 10 kg से भी बहुत अच्छे साफ अपनी मसल को हिट कर सकते हो 10 kg तो छोड़ो आप 5 kg से भी अगर अच्छे से फॉम के साथ और फोकस के साथ वर्काउट करो तो बहुत अच्छा आपको पंप मिलेगा बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक सेर और सब्सक्राइब करना मत भूल मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में